दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं तंदूरी रोटी, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। आज हमने इन्हें कुकर में बनाया है, तो वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम कुछ नया सीखते हैं। एक हमने पाँच लीटर का कुकर लिया है, इसे हम उल्टा रख देते हैं। गैस की फ्लेम तेज़ रखेंगे और चार से पाँच मिनट के लिए कुकर को गर्म होने देते हैं। हमने यहाँ गेहूं का आटा लिया है। जैसे हम रोटी के लिए गेहूं का आटा गूंद कर तैयार करते हैं तो उसी तरह से हमें गेहूं का आटा तैयार करना है। इसमें से एक छोटा सा हम टुकड़ा लेंगे और चार लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आटे में आप नमक भी मिला लीजिए। हाथों पर हम पानी लगाएंगे इस तरह से और लोई को हथेली से दबाते हुए इस तरह से हम एक रोटी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह से हम रोटी बनाएंगे। तो देख सकते हैं आप, एक रोटी बनके तैयार है। तो इसी तरह से हम पूरी रोटी बना लेंगे। तो हमने रोटी बना लिए हैं। रोटी के ऊपर हम इस तरह से पानी लगा देंगे। रोटी के ऊपर हमने पानी लगा लिया है। कुकर भी गर्म हो गया है। तो कुकर को हम इस तरीके से रख लेते हैं और रोटी रख देंगे कुकर में। तो रोटी हमने रख दी है और हल्के हाथों से इस तरह से रोटी को दबा देंगे। जो बाकी रोटी हैं उन्हें भी हम कुकर में रख देते हैं। दूसरी रोटी भी रख देंगे और हल्के हाथों से इस तरह से दबा देंगे। तो देखिए आप, हमने चारों रोटी कुकर में रख दी हैं, इस तरह से चिपका दी हैं। गैस की फ्लेम हम तेज़ ही रखेंगे और कुकर को उल्टा फिर से रख देंगे और तीन से चार मिनट के लिए कुकर हम उल्टा ही रखेंगे। तो अब हम चेक कर लेते हैं रोटी सिकी है या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी सिक रही हैं। तो एक मिनट के लिए और हम कुकर को रख देंगे। तो आप देख सकते हैं रोटी अच्छे से सिक गई हैं। हमने इन्हें थाली में निकाल लिया है। रोटी पीछे से भी बहुत अच्छी सिकी है। तो हम रोटियों पर घी लगा लेते हैं। तो रोटियों पे घी लगा लिया है, लग रही है ना बिल्कुल तंदूरी रोटी जैसी। तो आप इसे सब्जी, चटनी किसी से भी सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो
प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.